तो profit or loss के हम order example देखते हैं वो आपको notebook में भी लिखने हैं जंग seller buys newspapers for 5 रुपीज पर केजी and later sold 10 kg of newspaper for 100 रुपीज did he has profit or loss तो जंग seller ने newspaper खरीदे हैं 1 kg के 5 रुपीज है तो वो उसकी cost price है और उसने बाद में उसको 10 kg के हिसाब से 100 रुपीज में बेच दिये हैं तो उसकी selling price आ गई 100 रुपीज अभी ये जो 100 रुपीज है वो 10 kg newspaper के हैं और ये जो 5 रुपीज है cost price वो 1 kg के हैं तो पहले हमें ये 10 kg की cost price कितनी है वो दुननी है तो उसके लिए चलिए अभी क्या करते हैं 1 kg newspaper is equal to 5 रुपीज तो 10 kg newspaper के कितने हो गई cost price 10 kg multiply 5 रुपीज तो 50 रुपीज cost price आ गई ओके 50 रुपीज cost price आई और selling price थी 100 रुपीज तो हमें मुनाफाई होता है क्योंकि selling price ज्यादा है तो profit की formula अभी देखते हैं profit is equal to SP minus CP तो 100 minus 50 50 रुपीज हमारा profit हो गया 50 रुपीज तो answer लिखेंगी a junk seller had 50 रुपीज profit 5 रुपीजाओ ancora flourish 5 रुपीज ए JUUM 5 रुपीज वके 25 रुपीज की management